आपने सुना होगा, जो डर गया समझो मर गया। साथ ही आपने ये भी सुना होगा कि सावधानी हटी और दुर्घटना घटी। इसलिए हमें कोरोना से डरना नहीं है, पर सावधान जरूर रहना है।
Delhi World Public School, India number one emerging school, जहां है academics, sports and performing arts का बेहतरीन combination।
Admissions open from pre-nursery to 9th.
इसी को लेकर हमारे स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय और वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन द्वारा कई एडवाइजरी जारी की गई हैं, जिनमें सावधानी के बारे में बताया गया है। साथ ही ऐसे कई सवाल जिनको लेकर जानकारी दी गई है, जिनको लेकर गलत अफवाहें हैं। आज हम आपके सामने स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय और वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की ऑफिशियल वेबसाइट से ली गई जानकारी को साझा कर रहे हैं। पहला प्रश्न, क्या मास्क लगाना जरूरी है? तो इसका उत्तर है नहीं। हर किसी को मास्क पहनने की जरूरत नहीं है, क्योंकि ये वायरस एयर ट्रेवल नहीं करता, अर्थात ये हवा में, हवा के माध्यम से प्रसारित नहीं होता। यहीं से अगला प्रश्न उठता है कि फिर ये कैसे प्रसारित होता है? इसका उत्तर WHO की साइट पर उपलब्ध है कि the new corona virus is a respiratory virus which spread primarily through droplets generated when an infected person cough or sneeze or through droplets of saliva or discharge from the nose। मतलब साफ है कि ये व्यक्ति के जो व्यक्ति संक्रमित है उसके खांसने छींकने से जो हवा में ड्रॉपलेट्स यानी बूंदें निकली हैं उनसे फैलता है। इसलिए एक मीटर की दूरी की बात कही गई है। इसी के साथ कुछ ऐसे लोग जो स्वास्थ्य कार्यकर्ता हैं या मरीज की देखरेख करते हैं या जिन्हें खांसी या जुकाम की समस्या है, सांस लेने में तकलीफ है, उन्हें मास्क पहनना आवश्यक है। दूसरा सवाल, क्या टेम्परेचर बढ़ने से कोरोना खत्म हो जाएगा? यह जानकारी बिल्कुल गलत है। WHO के अनुसार कोई प्रमाण नहीं है जिससे कहा जा सके कि अधिकतम तापमान वाली जगहों पे कोरोना नहीं फैलेगा। इसलिए आप किसी भी जगह रहते हो तथा वहां का वातावरण कैसा भी हो, आप सावधानियां अवश्य बरतें। अब जो चित्र आपकी स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है वह वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की साइट पर उपलब्ध है, जो बताता है कि यह वायरस तापमान से प्रभावित नहीं होता। इसका कोई ऐसा प्रमाण नहीं आया है अभी तक। एक बार आप सावधानी से इसे पढ़ लीजिए। अंत में महत्वपूर्ण बात कि डरना नहीं है बल्कि सावधान रहना है और अपने ग्रुप्स में सोशल मीडिया पर गलत जानकारी का चरस नहीं बोना है। आप बने रहिए मेरे यानी कल्पित हरित के साथ और देखते रहिए MTTV India.